मॉर्निंग एवरीवन मैं Khurshida Banu, वरिष्ठ प्रवक्ता इंटीरियर डेकोरेशन, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक महाविद्यालय Sanganer में कार्यरत हूँ। आज मैं आपको ID303 विषय interior specification and quantity estimation विषय में सेकंड यूनिट के अंतर्गत मोज़ाइक और टेराजो फ्लोर के जनरल एवं डिटेल स्पेसिफिकेशन बताऊंगी। मोज़ाइक एवं टेराजो फ्लोर में जनरल स्पेसिफिकेशन जब दिए जाते हैं तो उसमें बहुत सिंपल लैंग्वेज लिखी जाती है, जैसा कि फर्श के आधार पर 2.5 सेंटीमीटर मोटी सीमेंट कंक्रीट की मोटी तह पर या लेयर पर निर्धारित डिज़ाइन अनुसार मोज़ाइक व टेराजो के चिकने व रंगीन फर्श लगाए जाएंगे। और अगर इनके डिटेल स्पेसिफिकेशन लिखने हैं तो फिर हमको हर चीज़ को डिटेल में लिखना पड़ेगा और उसको इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। पहला पॉइंट जो इसमें आता है वो ये है कि आपको स्पेसिफिकेशन में देना होगा कि यह फर्श दो लेयर में लगाया जाएगा या दो तह में लगाया जाएगा। पहली तह एक अनुपात दो अनुपात चार, मतलब सीमेंट कंक्रीट की दो सेंटीमीटर से ढाई सेंटीमीटर तक मोटी लगाई जाएगी, जिसमें एक सीमेंट होगा, दो हिस्से सैंड होगी और चार हिस्से कंक्रीट होगी। सीमेंट ताज़ा एवं मानक विशिष्टियों के अनुसार होगा। सैंड या रेत जो है वो मोटी, भली भांति अनुपातित, साफ तथा धूल व मिट्टी से मुक्त होगी, मतलब जो सैंड है वो भी दानेदार और अच्छी होगी। जो ग्रिट या पत्थर के जो छोटे टुकड़े हैं वो 12 एम एम आकार के कठोर मतलब हार्ड और टफ होंगे और उनमें भी किसी भी प्रकार की धूल व मिट्टी नहीं होगी।
सीमेंट कंक्रीट बनाने के लिए सारी सामग्री को दिए गए अनुपात के अनुसार बक्सों में भरकर पहले सीमेंट तथा रेत को मिलाया जाएगा। उसके बाद पत्थर की कंक्रीट अथवा गिट्टी को सूखा मिलाया जाएगा। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सारी सामग्री को भली भांति मिक्स करके एक अच्छा सुगठ्य मिश्रण तैयार किया जाएगा। जिस बेस पर आपको इसको लगाना है, कोई मोटा बेस होगा जो पहले से सीमेंट कंक्रीट या लाइम कंक्रीट का तैयार हुआ होगा, उस पर हल्का उसको खुरच कर उसको पानी से तराई करके और उस पर शुद्ध सीमेंट के घोल का लेप किया जाएगा। व उस पर सीमेंट कंक्रीट का मिश्रण जो आपने बनाया है उसको ढाई सेंटीमीटर तक बिछा करके और उसकी हल्की कुटाई की जाएगी और लकड़ी के समतलकों से इसे समतल किया जाएगा। और इसके बाद इस तह को लगाने के दो घंटे के अंदर अंदर ही इस पर अगर आपको टाइल्स लगानी है तो आप टाइल्स लगाएँगे और अगर आपको टेराजो की फ्लोरिंग जो बनानी है तो उसको दो घंटे के भीतर भीतर या ये जो सेट होने का जो इसका टाइम है उसके अंदर अंदर ही आपको उसके ऊपर दूसरी जो फ़र्स्ट लेयर है या जो फिनिशिंग लेयर है वो आपको लगानी होगी। जो भी निर्धारित डिज़ाइन है उसके अनुसार कांच अथवा मेटल की थ्री एम एम मोटी स्ट्रिप्स जो है वो डिज़ाइन के अनुसार लगाई जाएगी। जब आप टेराजो फर्श बनाते हैं तो उसमें काफ़ी सारे रंगीन डिज़ाइंस जो हैं वो होते हैं। तो उसमें अब सेकंड लेयर में आपको एक से डेढ़ भाग जो है उसमें सीमेंट एक टू डेढ़ के अनुपात में एक भाग सीमेंट तथा डेढ़ भाग संगमरमर के दाने यानी चिप्स जिसे कहते हैं आम भाषा में, उसके दाने की एक लेयर आप बिछाएँगे। वो लेयर सिक्स एम एम की मोटी होगी और उसमें जो संगमरमर के दाने हैं उनका आकार थ्री एम एम से ज़्यादा नहीं होगा। मतलब डेढ़ एम एम से लेके थ्री एम एम तक के दाने जो हैं वो उसमें होंगे और जिस कलर में जो भी निर्धारित कलर डिज़ाइन में दिया गया है उसी कलर के वो दाने होंगे।
और सीमेंट भी जो डिज़ाइन में दिया गया है उसके अकॉर्डिंग सीमेंट का मिश्रण भी कलर डाल करके और तैयार किया जाएगा। अगर कलर नहीं है तो सिंपल सीमेंट भी हो सकता है या वाइट सीमेंट भी आप काम में ले सकते हैं। तो उसका आपको इसमें स्पेसिफिकेशन में देना होगा कि भाई कौन सी सीमेंट आपको चाहिए, कलर्ड सीमेंट चाहिए, वाइट सीमेंट चाहिए या आ, सिंपल जो सीमेंट है उसमें उस मिश्रण को मिक्स किया जाएगा। जो सीमेंट है वो उच्च गुणवत्ता वाला होगा और दिए गए डिज़ाइन और रंग के अनुसार होगा। संगमरमर का दाना अथवा चिप्स जो है उसको और सीमेंट को निर्धारित अनुपात में मेज़र करके पहले सूखा मिलाया जाएगा, फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर भली भांति सुघट्य मिश्रण तैयार किया जाएगा और फिर उसको सीमेंट कंक्रीट की जो पहली तह या जो निचली लेयर आपने लगाई है उस पर डाला जाएगा। और लगाते समय जो स्ट्रेट एज फ्लोट होता है या लकड़ी का समतलक और जो कन्नी होती है उससे हल्की थपक देते हुए लेयर को एक सार कर दिया जाएगा। तह जब पूरी बिछ जाएगी तो लगभग दो घंटे पश्चात सतह को जूट के जो गीले बोरे होते हैं उनसे ढक दिया जाएगा। वह लगभग दो दिन तक उन बोरों को तर करके रखा जाएगा। इस प्रकार हम टेराजू और मोज़ाइक जो फ्लोर होता है उसके स्पेसिफिकेशन दे सकते हैं। Thank you.